नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुनील और आप देख रहे हैं अपना लोकप्रिय यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Sunil Jaswal Bibliophile. तो दोस्तों, आज मैं TGT Arts Commission का 2019 का क्वेश्चन पेपर लेके आ गया हूं, क्योंकि जो लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर होते हैं वो हमारी तैयारी के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी होते हैं। दोस्तों, यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर आप लोग एचपी टेट की तैयारी कर रहे हैं या फिर आप लोग TGT COMMISSION की तैयारी कर रहे हैं या फिर आप लोग हिमाचल प्रदेश से रिलेटिव किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं यहाँ पे आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि Himachal Pradesh staff selection commission वाले हमेशा ही क्वेश्चंस को रिपीट कर देते हैं। तो अगर आप लोग किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाला है। तो दोस्तों, अभी चलते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की तरफ। और यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ और भी बताना चाहता हूँ कि जो भी प्रश्न है वो उनसे कौन सा टॉपिक बन सकता है उसको आपने डिटेल में तैयार करना है। तो हमारे पास क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन जो कि नंबर वन पे है हमारे पास, रुपियन घाटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है? तो दोस्तों यहाँ पे घाटियाँ जो है उसका टॉपिक बन जाता है और इसका सही जवाब होगा ए ऑप्शंस। रुपियन घाटी जो है वो किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में पड़ती है। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी एट की तरफ, जो कि हमारे पास क्वेश्चन नंबर सेकंड है। प्राचीन काल में निम्न में से कौन सा स्थान जगत सुख की राजधानी रहा था? तो इसका सही जवाब है, यहाँ तो कोई ऑप्शंस में नहीं है, वैसे तो इसमें ऑप्शन जो बनेगा हमारे पास डी बनेगा, लेकिन मैं यहाँ पे आपको बताना चाहता हूँ कि जगत सुख की राजधानी जो था वो कुलूटा कुल्लू था। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन की तरफ। कहलूरिया वंश किस राजवंश से संबंधित है? तो इसका सही जवाब है डी ऑप्शंस। अब हम चलते हैं नेक्स्ट की तरफ। जितने भी दोस्तों राजवंश बनेंगे तो वो आप लोग तैयार कर लें। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी की तरफ। बनेर नदी, बनेर नदी निम्नलिखित में से किसकी सहायक नदी है? तो दोस्तों ये है ब्यास नदी की। दोस्तों बनेर नदी जो नदियां हैं, जो सहायक नदियां हैं, ये वाला टॉपिक आप लोग तैयार कर लें। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन की तरफ। टुंडा वन्य जीव अभयारण्य हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है? तो दोस्तों ये इसका सही जवाब है चंबा में। और यहाँ पे मैं आप लोगों को एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि जितने भी वन्य जीव अभयारण्य हैं उनको आप लोग तैयार कर लें। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू की तरफ। निम्न में से कौन सा कृषि जलवायु क्षेत्र हिमाचल प्रदेश राज्य का अधिकतम क्षेत्रफल आवंटित करता है? Which of the following agro climate zone cover the maximum area of the Himachal Pradesh? तो इसका सही जवाब है, इसका सही जवाब आपके पास दिया गया है बी। इसका सही जवाब होगा बी ऑप्शंस में। दोस्तों यहाँ पे एक चीज ये बनता है, यहाँ पे टॉपिक कौन सा बनता है, यहाँ पे कृषि और जलवायु वाला, कि हिमाचल प्रदेश की कृषि कृषि कैसी है और हिमाचल प्रदेश की जलवायु से रिलेटेड प्रश्न जो है वो बन सकते हैं। तो अभी हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री की तरफ।
क्वेश्चन नंबर 43 हमारे पास दिया गया है, सीसू सीसू हाइड्रो इलेक्ट्रिक परियोजना किस नदी पर निर्मित है? तो यहाँ पे जो ऑप्शंस दिए गए हैं वो ठीक नहीं है, तो इसका ऑप्शंस यहाँ पे दिया दिया गया है डी। लेकिन यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा बता बताना चाहता हूँ कि सीसू जो प्रोजेक्ट था ये लाहौल स्पीति में है और ये 2013 में हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट ने इसको अप्रूव किया था। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास दिया गया, राजीव गांधी ग्रामीण विद्युतीकरण योजना किस वर्ष आरंभ की गई? तो दोस्तों यहाँ पे जो ऑप्शंस दिया गया है डी वाला दिया गया है, लेकिन ये जो योजना थी ये 2005 में शुरू की गई थी और इसका मुख्य उद्देश्य ये था कि जो ग्रामीण क्षेत्रों में जो लोग रहते हैं उन सभी को लाइट बिजली जो है वो उपलब्ध करवाई जाए। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास दिया गया है, हिमाचल प्रदेश सड़क एवं अवसंरचना विकास निगम लिमिटेड का निगम निगमन कंपनी अधिनियम 1956 के अधीन किस वर्ष हुआ था? Himachal Pradesh road and infrastructure development corporation limited was incorporated under the companies act 1956 in which year? तो दोस्तों यहाँ पे जो सही जवाब होगा आपके पास यहाँ पे ऑप्शंस दिए गए हैं, तो इसका सही जवाब होगा बी ऑप्शंस पे, 45 का बी ऑप्शन होगा। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि हिमाचल प्रदेश में जो सड़क एवं अवसंरचना विकास, हिमाचल प्रदेश की जो सड़कों से रिलेटेड प्रश्न है वो बन सकता है यहाँ पे। अब हम चलते हैं नेक्स्ट की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास दिया गया है, चंबा चर्च को चंबा के किस शासक द्वारा बनाया गया? तो इसका सही जवाब है आपके पास सी ऑप्शन, श्याम सिंह ने। दोस्तों चंबा से रिलेटेड जितने भी प्रश्न हैं वो आप लोग तैयार कर लें, क्योंकि यहाँ से चंबा डिस्ट्रिक्ट जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो अगर आप लोग इनको तैयार कर लेंगे तो आपका आधे से ज़्यादा जीके जो वो तैयार हो जाएगी। और यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि लक्ष्मी नारायण मंदिर जो था वो भी चंबा डिस्ट्रिक्ट में है, ये भी काफ़ी ज़्यादा प्रश्न इंपॉर्टेंट है। अब हम चलते हैं सुजानपुर टीला के ऐतिहासिक चौगान में कौन सा मंदिर अवस्थित है? तो इसका सही जवाब है डी ऑप्शन, मुरली मनोहर। मुरली मनोहर मंदिर जो था वो 1790 एडी में बनाया गया था। और सुजानपुर की दोस्तों होली काफ़ी ज़्यादा फेमस है, ये भी प्रश्न पूछ लेते हैं कि हिमाचल प्रदेश में कहाँ पे सबसे ज़्यादा होली जो फेमस है तो वो है सुजानपुर टीला की। दोस्तों अभी हमारे पास क्वेश्चन नंबर आ रहा है 48। क्वेश्चन नंबर हमारे पास 48 दिया गया, कौन सा गांव लाहौर का प्रवेश द्वार के रूप में जाना जाता है? Which of the following is which is the village is known as the gateway of the Lahaul? तो इसका सही जवाब होगा कोकसर। ऑप्शंस आपके पास सी दिया गया है कोकसर। दोस्तों गेटवे ऑफ इंडिया।
किसे बोला जाता है? ये आप लोग अपने आंसर जो कमेंट बॉक्स में बताएं। अभी हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 49 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 49 जो हमारे पास दिया गया है, दंद्रास एक परंपरागत नृत्य हिमाचल प्रदेश की किस जनजाति द्वारा किया जाता है? Dandras a traditional dance is perform by which tribe of Himachal Pradesh. तो इसका सही जवाब है डी, सॉरी सी ऑप्शन जो आपके पास गद्दी दिया गया है। दोस्तों गद्दी किस जनजाति से, गद्दी जनजाति से रिलेटेड प्रश्न जो हमेशा पूछे जाते हैं, तो इस टॉपिक को भी आप लोग अच्छे से तैयार कर लें। अभी हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 50 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 50 जो हमारे पास दिया गया है, Himalaya, Himalaya art book was written by, Himalayan art शीर्षक पुस्तक के लेखक कौन है? तो दोस्तों इसका सही जवाब दिया गया आपके पास डी ऑप्शंस में, जेसी फ्रैंक द्वारा। जेसी, जेसी फ्रैंक द्वारा हिमालयन आर्ट पुस्तक जो थी वो लिखी गई थी। दोस्तों यहाँ पर जो टॉपिक बनता है किताबें, पुस्तक, उनके लेखक। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारे पास दिया गया है, कौन सा उत्सव पिक्चर्स उत्सव कहा जाता है? Which festival is known as the festival of the pictures. तो दोस्तों इसका सही जवाब होगा चैत्रोल, चैत्रोल उत्सव जो है। हिमाचल प्रदेश के जितने भी फेस्टिवल वगैरह हैं आप उनको तैयार कर लें अच्छे तरीके से। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हिमाचल प्रदेश के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो इसका सही जवाब दिया गया यहाँ पे न्यायमूर्ति एम एच बेग। न्यायमूर्ति एम एच बेग मतलब न्यायमूर्ति हमदुल्ला बेग। तो हिमाचल प्रदेश के जो प्रथम महिला मुख्यमंत्री थी वो श्रीमती लीला सेठ थी। तो हिमाचल प्रदेश में जो प्रथम है, यहाँ से टॉपिक बन जाता है, हिमाचल प्रदेश में जो प्रथम है वो, वो आप लोग अच्छे से तैयार कर लें। अब हम चलते हैं लास्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 17 जो हमारे पास बनेगा, 2011 की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश जिले की अनुसूचित जनजाति साक्षरता दर सबसे निम्न किसमें है? दोस्तों यहाँ पे जो ऑप्शंस दिए गए हैं इनके अकॉर्डिंग आपके पास दिया गया है सिरमौर में। और हिमाचल प्रदेश में सबसे ज़्यादा, सबसे ज़्यादा साक्षरता दर लिटरेसी रेट जो है वो हमीरपुर में है और सबसे कम जो है वो चंबा में है। दोस्तों ये कुछ एक प्रश्न थे जो कि मैं यहाँ पे वीडियो के फॉर्म में लेके आ गया हूँ। मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आए होंगे और इनसे रिलेटेड जितने भी टॉपिक बनते हैं, जैसे दोस्तों यहाँ पे मैंने इनको हाईलाइट भी किया है, तो आप लोग इन टॉपिकों को अच्छे तरीके से डिटेल में तैयार कर लें। और मेरी भी कोशिश रहेगी कि नेक्स्ट वीडियो में मैं 2018 का 2019 का क्वेश्चन पेपर लेके आऊँ जिसमें आपकी डिटेल में एक्सप्लेन करूँ। और दोस्तों आप इस चैनल के साथ जुड़ जाएं, मैं आपकी पूरी तैयारी करवाऊंगा। ये वीडियो आपको कैसा लगा आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। आप लोगों ने मुझे इतना समय दिया, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू वेरी मच दिल से।